गौतम अडानी, यह नाम तो आपने सुना ही होगा। गुजरात के रहने वाले गौतम अडानी किसी वक्त एक अंधेरे में एक चिराग के जैसे थे, लेकिन कैसे कैसे वो जल्दी से पूरे विश्व में दूसरे नंबर के अमीर बने, लेकिन अभी कुछ दिनों से वह लगातार विवाद में चल रहे हैं और चर्चा का केंद्र बने हुए हैं। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है Hindenburg की वह रिपोर्ट, जिसमें सब कुछ क्लियर हो चुका है कि उनके शेयर लगातार गिरते ही जा रहे हैं। उनके शेयर आज कितने लुढ़के हैं यह भी हम आपको बताएंगे। Hindenburg रिपोर्ट का कहना है कि गौतम अडानी की पूरी टीम ने कुछ टैक्स में हेराफेरी करके अपनी वैल्यू ऊपर बढ़ाकर बताते थे। और दूसरा, Hindenburg ने बताया कि गौतम अडानी की कंपनियों के ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज है। किसी और का पैसा कहीं और से उठाकर कहीं लगा देना, मान के चलो एक गुब्बारा जिसकी हवा बना दी गई। और तीसरा, इस रिपोर्ट में कहा गया कि जो उनकी कंपनी के सीएफओ हैं वो बहुत जल्दी जल्दी बदल रहे हैं। किसी भी कंपनी के सीएफओ इतनी जल्दी जल्दी बदलना एक अच्छे संकेत नहीं है। सीएफओ बदलने के पीछे भी कुछ ना कुछ नई कहानियां निकल कर आ रही हैं। कुछ एक्सपर्ट का कहना है कि गौतम अडानी ग्रुप के मन की बात नहीं करते हैं, इसी वजह से उन्हें बदला जा रहा है। फिर इसका दूसरा बड़ा कारण यह भी है कि अपना काम ढंग से नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आसान शब्दों में कहा जाए तो वित्तीय अनियमितताओं का जिक्र। और तीसरी सबसे बड़ी बात यह निकल कर आ रही है कि उनके ऑडिटर की टीम बहुत छोटी है, या कुछ एक्सपर्ट ये भी बताते हैं कि 16 लोगों की टीम है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि 16 लोगों की टीम पूरे वर्ल्ड को ऑपरेट कैसे कर सकती है। दुनिया का दूसरे नंबर का अमीर हो और वह इतने कम लोगों की टीम के साथ कैसे पूरे विश्व का संचालन कर सकता है। लेकिन 25 तारीख से जब से ये रिपोर्ट आई है तब से ही अडानी के स्टॉक्स गिरने लगे हैं। लेकिन एक्सपर्ट की माने तो 60 से 70% स्टॉक उनके गिर गए हैं। लेकिन स्टॉक्स के साथ साथ अदानी ग्रुप की परेशानियां और भी ज़्यादा बढ़ गई हैं। लेकिन पहली नज़र डालते हैं स्टॉक्स पर। हालांकि स्टॉक्स के बारे में आपको बता देते हैं कि अडानी पोर्ट्स के स्टॉक्स पहले चार सौ बासठ रुपये थे, उसमें गिरावट बत्तीस रुपये की आई है। अडानी ग्रीन की बात करें तो एक हज़ार उनतालीस रुपये के स्टॉक्स में एक सौ पंद्रह रुपये की गिरावट आई है। अडानी ट्रांसपोर्ट में पंद्रह सौ सत्तावन रुपये थे और उसमें एक सौ तिहत्तर रुपये की गिरावट आई है। अडानी पावर दो सौ दो रुपये था और उसके बाद उसमें दस रुपये की गिरावट आई है। अडानी ई एन टी पंद्रह सौ पैंसठ था, उसमें पाँच सौ सत्तर रुपये की गिरावट आई है। अडानी तेल गैस बायो में सत्रह सौ ग्यारह था, उसमें एक सौ नब्बे रुपये की गिरावट आई है। और अदानी विल्मर में चार सौ इक्कीस का भाव था और वो बाईस रुपये की गिरावट के साथ ख़त्म हुआ।
अगर स्टॉक्स की बात की जाए तो फिलहाल अडानी एंटरप्राइजेज लिमिटेड के स्टॉक्स पंद्रह सौ पैंसठ रुपये हैं, लेकिन यह रेट 2000 से ऊपर चल रहा था, लेकिन 1570 की गिरावट दर्ज की गई है। और इसी प्रकार निवेशकों का जो विश्वास है वो धीरे धीरे अडानी ग्रुप से गिरता जा रहा है। जबरदस्त गिरावट देखने को नजर आ रही है, लेकिन यह भाव तेईस सौ अड़तालीस रुपये से खुला था, लेकिन भाव गिरते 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 इस कदर शेयर मार्केट में भूकंप लेकर आई है। स्टॉक्स पर आपने तो नजर मार ही ली है, लेकिन किसी भी ग्रुप के 60 से 70 परसेंट तक स्टॉक गिर जाना बहुत ही बड़ी चिंता का विषय है। लेकिन एक्सपर्ट का कहना है कि अडानी कोई ट्रेडर नहीं है, हालांकि उनके पास खुद के पोर्ट हैं, एयरपोर्ट हैं और तो और रेलवे के ऊपर भी उनका कब्जा है, लेकिन बार-बार भी इनके ऊपर अपनी ही कमेटी बना रही है। अगर सेबी की कमेटी में अडानी ग्रुप को क्लीन चिट मिल जाती है तो रातों रात उनके स्टॉक्स में भारी उछाल आ सकता है। लेकिन सेबी की जांच में अगर रिजल्ट अच्छा नहीं आया तो बाजार में काफ़ी भूचाल आ सकता है, बहुत सारे लोगों को नुकसान हो सकता है। हालांकि मीडिया ने कई एक्सपर्ट से पूछा कि जिन लोगों ने निवेश किया हुआ है उनका क्या होगा, तो उनका कहना था कि एक बार जितने भी निवेशक हैं वो धैर्य रखें, क्योंकि अडानी कोई छोटे मोटे ट्रेडर नहीं है। हालांकि अभी अभी 16 नंबर के अमीर हैं, हालांकि हो सकता है कि वह दोबारा रिवाइव करें। नए निवेशकों के लिए एक सलाह है कि वो अभी अडानी ग्रुप में फिलहाल किसी भी प्रकार का निवेश ना करें। लेकिन पब्लिक से जब इन चीज़ों के बारे में पूछा गया तो बार-बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जिक्र आया। लोगों का कहना था कि जैसे नीरव मोदी, विजय माल्या और भी कई बड़े लोग यहाँ से देश छोड़ के भाग चुके हैं, हो सकता है गौतम अडानी भी देश छोड़ के चले जाएं, क्योंकि ये सबके सब वो लोग थे जिन्होंने राजनीति में भी काफ़ी पैसा इन्वेस्ट किया हुआ था। लेकिन अभी देखते हैं कि भाग्य किसका साथ देता है। जुड़े रहिए इस प्रकार की और भी नई जानकारियों के साथ हमारे यूट्यूब चैनल जी के स्पीकर में।